नमस्कार, pk rohilla study point यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत। इस वीडियो में हम जानेंगे कि विद्यालय का बजट किस प्रकार से हम आसानी से इस एक्सेल शीट की सहायता से बना सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले बजट बनाने के लिए दिशा निर्देश यानी बजट तैयार करने के लिए मैं कौन-कौन से दस्तावेजों की आवश्यकता होगी और साथ ही में किस प्रकार से इस एक्सेल शीट के द्वारा बनाएं, ये आपको मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले निर्देश है, आपको सबसे पहले डाउनलोड करनी है और I F M S से प्रत्येक बजट हेड के लिए जो आपके स्वीकृत पद है उनका विवरण डाउनलोड कर लेना है। इसके अलावा जो पी ओ अधीनस्थ स्टाफ है उनका shala darpan आईडी से जो स्वीकृत कार्यरत पोस्ट है उनका विवरण डाउनलोड कर लेना है। इसके अलावा गत वर्ष प्रस्तुत किए गए बजट की ऑफिस कॉपी और राजकोष से जो एक्सपेंडिचर है वास्तविक व्यय के आंकड़े वो आपको 1 अप्रैल 22 से 31 मार्च 2023 तक के, 1 अगस्त 22 से 31 मार्च 23 और 1 अप्रैल 23 से 31 जुलाई 23 तक का जो एक्सपेंडिचर है वास्तविक व्यय के आंकड़े हैं वो ले लेने हैं। इसके अलावा चालान फाइल 2022-23 और 23-24 की और 22-23 और 23-24 में सेवानिवृत्त होने वाले कार्मिकों की सूची। इसके अलावा नामांकन सूचना, संस्थापन सूचना जो कि shala darpan से अपडेटेड लेटेस्ट जो है वो आपको निकाल लेनी है। वेतन बिल की इनर शीट मार्च 23 की और जुलाई 23 की इंक्रीमेंट आदेश सहित। इसके अलावा वृद्धि योग्य बोनस भुगतान वाले जो कार्मिक है उनकी सूची भी आपको तैयार रख लेनी है ताकि बजट बनाते समय आपको किसी प्रकार की असुविधा का सामना न करना पड़े और बहुत ही चंद मिनटों में आप ये बजट बनाने का कार्य आसानी से कर सकते हैं। तो इसमें पहली जो सीट है जी ए वन आप देख सकते हैं। यहाँ जी ए वन में सबसे पहले आपको यहाँ स्कूल का नाम लिख लेना है। सबसे ऊपर आप अपने स्कूल का नाम यहाँ लिख सकते हैं। इसके अलावा बजट हेड, ऑफिस आईडी ये भी आप यहाँ टाइप कर सकते हैं। अलग-अलग बजट हेड के लिए आपको अलग-अलग सीट ही काम में लेनी है। अब इस सीट में जो कर्मचारी का विवरण है वो आता है, जैसे नेम ऑफ एम्प्लॉय, जितने भी कर्मचारी हैं उनके नाम, उनकी यदि कोई पोस्ट वेकेंट है तो अन्यथा उनके पेरेंट्स, पे मैट्रिक्स लेवल, वो सभी आपको यहाँ इसके अंदर फिल करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ कर्मचारी का नाम लिख लेना है, सबसे ऊपर गजिटेड वालों का जो राजपत्रित है केवल उनका, उनकी पेरेंट्स, उनका पे लेवल कौन सा है। इसके अलावा मार्च 2024 को जो वेतन है वो इसमें आपको यहाँ लिखना है कॉलम नंबर 8 में। ये जो कॉलम नंबर 8 है इसमें उन संबंधित कर्मचारी का मार्च 2024 का वेतन, इसका तात्पर्य है कि जुलाई 2023 का जो वेतन है वो आपको इसके अंदर लिखना है। इंक्रीमेंट लगने के बाद जो वेतन है वो आपको जुलाई 23 में लिखना है। इसके अलावा कॉलम नंबर 9 से लेकर और 13 तक जो ये डाटा है यहाँ इसमें आपको कुछ भी फिल नहीं करना है। ये सभी जो एंट्री है ऑटोमेटिक हो जाएगी।
इसमें आपको किसी प्रकार का बदलाव नहीं करना है, केवल कॉलम नंबर नौ आठ में आपको ये फिल करना है। और एक जो लास्ट का कॉलम है, कॉलम नंबर चौदह, उसमें जून 2023 का जो मूल वेतन है, बेसिक है, वो उस कर्मचारी का लिखना है। तो संबंधित कर्मचारी के नाम के आगे मार्च 2024 का कॉलम नंबर आठ में और जून 2023 का कॉलम नंबर चौदह में आपको बेसिक लिखनी है। इसके अलावा पूरी जो कैलकुलेशन है वो इसमें ऑटोमेटिक है इस एक्सेल सॉफ्टवेयर के द्वारा। नीचे आप देख सकते हैं सबसे ऊपर तो जैसे गजिटेड का आ गया और नीचे है जो नॉन गजिटेड है उनका इसी प्रकार से आपको नाम वगैरह लिखना है। और इनका जो टोटल है गजिटेड का और नॉन गजिटेड का ये अलग अलग यहाँ आपको प्रदर्शित हो जाएगा। इसके अलावा जो कर्मचारी फिक्स है यानी स्थायी उनका नहीं हुआ है, अभी नए लगे हैं, जैसे बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर है, सीनियर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर है, उनको यहाँ इस कॉलम में आपको फिक्स लिख लेना है। इसी प्रकार से यदि कोई वेकेंट पोस्ट आपके कोई पद रिक्त है तो उसके यहाँ इस कॉलम में आपको वेकेंट लिख लेना है और उसकी पोस्ट का नाम और पे रेंज है वो लिख के आगे आपको खाली छोड़ देना है। ये तो हो गया आपका जी ए वन पार्ट ए। अब नीचे है जी ए वन पार्ट बी, इसमें नाम वगैरह है स्कूल का, बजट हेड है वो ऑटोमेटिक आ जाएगा। और आगे का जो तो इस जी ए वन पार्ट बी के अंदर ये आप देख सकते हो योग अधिकारी, योग कर्मचारी और इन सबका योग ये ऑटोमेटिक यहाँ फेच हो जाएगा। जो हमने ऊपर डाटा भरा है उसके हिसाब से ऑटोमेटिक फेच है। महंगाई भत्ता बयालीस परसेंट अपडेट है। केवल आपको यहाँ महंगाई भत्ता जो एरियर है यानी डी ए एरियर है उस बजट हेड में डी ए एरियर की राशि कितनी उठी है वो आप बिल में से देखिए यहाँ एंटर कर लें। उस बजट हेड में जो डी ए एरियर की राशि है वो यहाँ फिल कर लेनी है। जैसे मेरी यहाँ तिहत्तर हज़ार एक सौ चौरासी जो राशि है ये आपके जो भी राशि है वो यहाँ पे फिल कर सकते हैं। इसके अलावा मकान किराया भत्ता नौ परसेंट ये भी अपडेट है। समर्पित अवकाश ये यहाँ फॉर्मूला लगा हुआ है, आपको इसकी कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक ही कैलकुलेटेड है। इसके अलावा धुलाई भत्ता यदि कोई कर्मचारी आपका ऐसा है धुलाई भत्ता योग्य तो इसकी राशि आप यहाँ लिख सकते हैं। इसी प्रकार से कैशियर भत्ता यदि आपके कैशियर इसी बजट हेड में है तो आप उसकी राशि यहाँ लिख सकते हैं। और अल, आपको मैंने बताया प्रत्येक बजट के लिए आपको अलग अलग ये फाइल डाउनलोड करनी है। बोनस के योग्य कार्मिकों की सूची आपको यहाँ लिखनी है। जितने आपके कार्मिक है बोनस के योग्य वो आपको यहाँ संख्या फिल कर लेनी है। साइड में जो मैंने अलग जगह बना रखी है। और बोनस योग्य कार्मिकों की सूचना जो संख्या है वहाँ लिखते ही ऑटोमेटिक है वो बोनस की राशि वो यहाँ आ जाएगी। इस प्रकार से ये जी ए वन पार्ट ए और पार्ट बी दोनों तैयार हो चुके हैं। ये आप देख सकते हैं नीचे तक का जो योग है वो ऑटोमेटिक आ चुका है। यात्रा व्यय और चिकित्सा व्यय आपके कोई है तो यहाँ लिख सकते हैं। अगली जो सीट है जी ए टू और जी ए फोर जो प्रपत्र है, इसमें यदि आपके संबंधित बजट हेड में इस प्रकार की सूचना है तो आप यहाँ फिल कर सकते हैं। जो टोटल है वो ऑटोमेटिक हो जाएगा। यदि आपके इसमें संबंधित बजट हेड में ये नहीं है तो आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। अगला जो फॉर्मेट है ये भी पूरा पूरी तरह से फेच हुआ है डाटा, कोई भी बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है, ऑटोमेटिक तैयार है। केवल आपको यहाँ जो तीन साल के ये जो आंकड़े हैं ये फिल करने हैं, दो साल के तो पिछले बजट से आप कर सकते हैं और I F M S से जो वास्तविक एक्सपेंडिचर है वहाँ से करें। अगला है इसमें एक्सपेंडिचर जो अगस्त बाईस से मार्च तेईस तक का है। ये संवेतन जो मैंने दिखा रहा हूँ यहाँ कलर के रूप में, ये ऑटोमेटिक फेच है, आपको इसमें किसी प्रकार की जरूरत नहीं है। जो पहले के प्रपत्र हमने भर रखे हैं यहाँ से डेटा सीधा वहाँ फेच हो रहा है। तो यहाँ जो आपने डेटा भरा है उसके आधार पर एक्सपेंडिचर है वो ऑटोमेटिक वहाँ फेच हो जाएगा। ये जो एक्सपेंडिचर है ऑटोमेटिक है। इसके अलावा कोई चिकित्सा व्यय या यात्रा व्यय कोई है तो आप यहाँ इसमें फिल कर सकते हैं, उनका जो टोटल है वो यहाँ ऑटोमेटिक हो जाएगा। अगला है पीएल सरेंडर, जो सेवानिवृत्त होने वाले कार्मिक है उनकी सूची आपको लिखनी है और उनका कितना उपार्जित अवकाश बकाया है वो लिखेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ कैलकुलेशन हो जाएगी। इसी प्रकार से स्वीकृत पोस्ट का विवरण है कि कार्यरत है, स्वीकृत कितनी है, रिक्त कितने हैं, वो यहाँ आप लिख सकते हैं। ये जून दो हज़ार एक जून दो हज़ार चार से पहले और पश्चात उन सभी का डेटा है। इसी प्रकार से वर्दी वर्दी पर व्यय योग्य जो कार्मिक है उनकी संख्या यहाँ आपको फिल करनी है। जैसे जमादार है, सहायक कर्मचारी है, उनकी संख्या आप यहाँ फिल कर सकते हैं। संवेतन पे डिमांड ये आप देख सकते हैं, ये ऑटोमेटिक फेच है, जो पहले से हमने प्रपत्र भरे थे दो, उनसे यहाँ फेच है। इसी प्रकार से जी ए थ्री चालान वगैरह की सामान्य जानकारी है, इसमें आपको कोई बताने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। चालान उस संबंधित अवधि में कोई यदि है आप तो यहाँ फिल कर सकते हैं। संविदा पे कोई कार्यरत कार्मिक है उनकी सूचना आप इसमें फिल कर सकते हैं। और इसी प्रकार से तीन फॉर्मेट आगे जो है स्वीकृत, कार्यरत और रिक्त पदों का विवरण है, ये पोस्ट वाइज आप यहाँ फिल कर सकते हैं। तो इस एक्सेल शीट के द्वारा आप आसानी से आप ये बजट तैयार कर सकते हैं। कोई भी संबंधित समस्या हो तो आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं और आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।